Good morning everyone today is your English grammar class आज हम पढ़ेंगे the past indefinite tense past indefinite tense में क्या होता है? सब्जेक्ट के साथ में वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज़ आती है, ठीक है? सारे सब्जेक्ट्स के साथ में वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है, चाहे सिंगुलर हो, चाहे प्लूरल हो। नेगेटिव सेंटेंस में क्या होता है? डिड नॉट लगता है और वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म क्योंकि पहले हमने डिड लगा दिया, इसलिए फिर वर्ब की फॉर्म चेंज नहीं करते हैं, ठीक है? इंटेरोगेटिव सेंटेंस में डिड को पहले लगाते हैं, बाकी सेम सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फॉर्म फ़र्स्ट फॉर्म और लास्ट में आता है हमारा क्वेश्चन मार्क ठीक है? नाउ एक्सरसाइज देखो। आई डैश मैंने क्या बताया? सिंपल सेंटेंस में हमेशा वर्ब की सेकंड फॉर्म तो ये जितनी भी वर्ब्स हैं इन सब की सेकंड फॉर्म आएगी क्योंकि ये सब सिंपल सेंटेंस है, ठीक है? Next is the future indefinite tense future indefinite tense में क्या होता है? अफर्मेटिव सेंटेंस यानी कि जो नॉर्मल पॉजिटिव सेंटेंस होते हैं, उनमें क्या होता है? सब्जेक्ट के साथ में विल और शेल और वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म आई और वी के साथ में शेल आता है और बाकी सबके साथ में विल आता है, ठीक है? अब जो नेगेटिव सेंटेंस होते हैं नेगेटिव सेंटेंस में विल और शेल के साथ में नॉट लग जाता है और अगेन वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म और इंटेरोगेटिव सेंटेंस में शेल और विल पहले लग जाता है और लास्ट में आ जाता है क्वेश्चन मार्क ठीक है? एक्सरसाइज देखो वी वी है तो प्लूरल है तो क्या आएगा? Shall they sorry this this है तो विल दे दे है तो भी विल मतलब जितने भी सिंगुलर है उनके साथ में शेल आएगा आई और वी के साथ में, ठीक है? और बाकी सबके साथ में आएगा विल और वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म ठीक है? नेक्स्ट एक्सरसाइजेस ये प्रैक्टिस के लिए हैं आपके। Filling the blanks using past form of the verbs given the brackets past form यानी कि सेकंड फॉर्म इन सारी वर्ब्स की सेकंड फॉर्म फिल करनी है। नेक्स्ट इज़ आपके पास में यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं दो, उनमें से आपको कोई भी एक चूज़ करके लिखना है। जैसे ही डज डज लग गया है तो वर्ब की first form they are are है तो I N G form आएगी। Look at the pouch of any gutka you will you will आएगा, ठीक है? यू के साथ में क्योंकि विल आता है। नाउ आई आई के साथ में भी ये सॉरी यहाँ पे आर और विल लिखा हुआ है तो आई के साथ में यहाँ पे विल लगाएँगे, ठीक है? रामलीला डिस्क्राइबिंग या डिस्क्राइब तो रामलीला के साथ में इज़ एम आर नहीं लगा हुआ है, इसलिए यहाँ पे आएगा डिस्क्राइब्स, ठीक है? इस तरह से ये पूरी एक्सरसाइज आपको अपनी बुक में फिल करनी है, ठीक है? बाय।